अस्सलाम वालेकुम, welcome to tiffin foodie. Tiffin foodie में आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं Chop Steak. यहाँ पर हमने Beef के चॉप्स लिए है, तो आप मटन भी ले सकते हैं और Beef भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। तो देखते हैं इसके लिए हमें कौन-कौन से Ingredients चाहिए और इसको आप खुद घर में कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर हमने लिया है कॉर्न्स, हल्के से बॉईल कर लिए हैं। इसके साथ हमने ब्रोकली ली है, गाजर ली है, प्याज Chop लिया है हमने, लहसुन पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, मैदा, Paprika Powder, काली मिर्च, Olive Oil, Beef की यखनी, Lemon Juice, खुश्क धनिया कुटा हुआ, Worcestershire Sauce, thyme. इसके साथ हमने लिया रोजमेरी एंड लास्ट वन है हमारा अदरक का पाउडर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे जाकर सब्सक्राइब को प्रेस करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले बनाना है Black Pepper Sauce. यहाँ पर हमने Olive Oil लिया है, उसके साथ Chop किए हुए अनियन डाल देने हैं और हल्का से इन्हें फ्राई करना है। हमने फ्लेम को हमने लो रख लिया है ताकि ये आहिस्ता आहिस्ता से अच्छी तरह से भुन जाए। ये देखिए हमारे प्याज तकरीबन हो चुके हैं। इसके अंदर हमने मैदा ऐड कर देना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये Steak का जो स्पेशल Sauce है वो हम प्रिपेयर कर रहे हैं पहले, इसके साथ ये सर्व किया जाती है। ठीक है, ये देखिए अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे Beef की यखनी। ठीक है, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब हम इसके अंदर डालेंगे लहसुन पाउडर। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर, Worcestershire Sauce. इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पाँच से दस मिनट के लिए इसको हल्की आंच पे पकाएंगे।
ये देखिए हमारा Sauce तैयार हो चुका है। अब हम इसे उतार लेते हैं। नेक्स्ट हम प्रिपेयर करते हैं Steak के मैरिनेट के लिए। यहाँ पर हमने बाउल लिया है, इसके अंदर हम अपने जो होल स्पाइसेस है वो ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमने थाइम लिया है, रोज़मेरी लेंगे, किसी भी स्टोर से ये आपको इजीली मिल जाएगी। अब हम इसके अंदर Red Chilli Powder ऐड कर देंगे। स्पाइस आप अपने हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ हम अदरक का पाउडर ऐड कर देंगे। इसमें आप पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो लहसुन पाउडर ऐड करेंगे। दोनों चीज़ें आप पेस्ट की सूरत में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश्क धनिया कूटा हुआ। अब हम इसमें डालेंगे Paprika Powder, नमक, तमाम चीज़ें हम इसमें डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा Steak सीजनिंग तैयार हो चुका है। यहाँ पर हम अपनी Steak को मैरिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है Olive Oil, Worcestershire Sauce, इसके साथ हम डालेंगे Lemon Juice, नमक, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, काली मिर्च, और जो हमने Steak सीजनिंग बनाई थी वो हम ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारे मैरिनेशन मसाला तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें Steak को रख के मैरिनेट कर लेंगे अच्छी तरह से। तो इस रेसिपी को हमने, इस रेसिपी में मैंने आपको तीन चीज़ों का बताया है। एक हमने आपको बताया ब्लैक Sauce, और साथ में हमने आपको बताया Steak सीजनिंग, और लास्ट में हम Steak को बना रहे हैं। इसको अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे हम, और मैरिनेट करके हम इसको तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। चलें अब हम इसको ग्रिल कर लेते हैं। तो ग्रिल पैन में अच्छी तरह से ऑयल ऐड करके उसको गर्म होने के लिए रख देंगे। एक दफ़ा आप पैन को अच्छी तरह से गर्म कर ले। ये देखिए हमारा पैन गर्म हो चुका है। तो हम Steak जो हमने मैरिनेट किया हुआ था वो उसके ऊपर रख देंगे और जो फ्लेम है वो हम मीडियम में रख देंगे। अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे।
और इसकी साइड चेंज करके दूसरी तरफ से भी इसी तरह से ही हमने साइड चेंज करके कभी इस साइड को पकाना है और कभी इस साइड को पकाना है। तो ये देखिए हमारी Steak तकरीबन बहुत अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पर हम जो हमारी वेजिटेबल्स हैं उनको सौटे कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ऑयल लिया है थोड़ा सा, इसके अंदर हम ऐड करेंगे नमक, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके अंदर हमारी जो वेजिटेबल्स हैं वो ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने गाजर ऐड कर ली, थोड़ी सी ये हार्ड होती है तो इसको हमने पहले ऐड कर लेना है। इसके साथ हमने कॉर्न्स ऐड कर ली, कॉर्न्स को हल्का सा बॉईल कर लीजिएगा, ठीक है। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हमने सौटे कर लिया। इसके साथ हमने ब्रोकली ऐड कर लिया, हल्का सा इनको भी फ्राई कर लेंगे। हमारी जो वेजिटेबल्स हैं वो हो चुकी हैं, अब हम इन्हें उतार लेते हैं। लीजिए हमारी Chop Steak तैयार हो चुकी है, जिसको हमने सर्व किया है सौटे की हुई वेजिटेबल से Black Pepper Sauce के साथ। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तब तक हमें दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।